लो है कि सब्सक्राइब करें यह जो फैलोशिप अपडेट है बोया है मिनिस्ट्री आफ एड्यूकेशन की तरफ से ऐसे लोग जो अपनी पोस्ट ग्याजवेशन फॉरं से करना चाहते हैं उनके लिए बहुत ही golden opportunity है कि उनके लिए एक scholarship प्रोग्राम आया है जो कि scholarship दे रही है इस scholarship के अंडर उन लोगों के लिए कॉल की गई है प्लीकेशन की जो कि अपनी पोस्ट ग्याजवेशन थाइलेंड से करना चाहते हैं आज के इस वीडियो में हम जानेगी scholarship के लिए eligibility criteria क्या है कितने लोगों को जो है यह fellowship और scholarship मिल सकती है कौन कौन से discipline के लोग जो है इसके लिए apply कर सकते हैं और कब जो है इसकी जो है dates क्या क्या है important dates और क्या क्या आपका जो है लास्ट में comment करें अगर आपकी कोई query होती है तो और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप नए है मेरे चैनल पर ताकि आपको education sector से हर लेटेस्ट अप्टेट जल्दी से जल्दी और सबसे पहले मेरे चैनल के मात्यम से पहुंचे तो आए दोस्तों सुरू करते हैं तो post graduate scholarship program जो है initiate किया है for the academic year 2021 के लिए इसमें applications मागी है ऐसे लोग जो अपनी master degree या post graduation करना चाहते हैं अब मैं सबसे पहले बताऊँगा इस post graduate program के लिए इनफेक्ट मैं कहूं तो इस scholarship program के लिए eligibility criteria क्या रहेगा तो सबसे पहले यहाँ पे इन्होंने बता रखा है applicant must be under the age of 30 years मतलब ऐसे लोग जो 30 साल से कम IU के हैं वो ही इसके लिए apply कर सकते हैं दूसरी बात यहाँ पे bachelor degree में जो CGPA है आपका वो 2.75 या इससे अबब होना चाहिए चार पॉइंट GPA scale से अगर मैं बात करूं तो मतलब चार पॉइंट का अगर GPA scale है तो आपका CGPA है जो है वो 2.75 या उससे अबब होना चाहिए इसके अलावा fields कौन कौन सी बताई गई है तो fields में यहाँ बात की गई है science की field जैसे chemistry है biology है biological science है molecular biology है environmental science है medical science से medicine की field वाले medical technology वाले pharmacy और pharmaceutical science वाले लोग जो है इसके लिए apply कर सकते हैं और साथ में यह भी लिखा है applicant from other related fields are also welcome to apply मतलब science medical science या pharmacy से related जो कोई भी और field आती है उसक है वो apply कर सकते हैं इसके अलावाइस में बोला गया है कि must have experience in scientific laboratory research आपका जो है experience होना चाहिए आपके पास scientific laboratory research में आप और यहाँ पे बात कहिए कि English proficiency आपके अच्छी होने चाहिए आपको English में जो है आना चाहिए बात करना और highlight आपका जो है वो clear होना चाहिए must provide a statement of purpose explaining that their interest in study कि आपको एक purpose statement जो है वो इसमें बतानी पड़ेगी इनको देनी पड़ेगी क्यों आप जो है इस particular field में study करना चाहते हैं और इन्हों क्या बोला है कि applied biological science, environmental health, environmental taxicology, chemical science के scholars की scholarship भी इसी field में जो है वो cover की जा रही है अब क्या-क्या मिलेगा इस scholarship में इस scholarship program के अंडर आपको पूरा academic fees जो है आपको मिलेगी, tuition fee मिलेगी, round trip airfare मिलेगा मतलब आने जाने का airfare आपको मिलेगा, accommodation मिलेगी, monthly stipend मिलेगा, books का खर्चा मिलेगा, health insurance और आधर तरह के benefit जो है वो आपको मिलेंगे इसमें क्या होगा जी इसमें 6 बीक का एक refresher course होगा उसके बाद जो है वो 2 साल की आपकी master degree जो है वो थाइलेंड में होगी अब इसके बाद जो है आपका annual review होगा scholarship का कि आप satisfactory progress कर रहे है या नहीं कर रहे है अच्छे से काम नहीं कर रहे है पहले refresher course होगा उसके बाद जो है जो है आपका post graduation होगी और refresher course लगवग आपके जून 2021 से जो है वो start होगा अब इसके बाद बात करें अगर की कहां से apply करना है तो आपको apply करना है जो MHRD का साकसत portal है जहां पे दे रखा है www.proposals.sac.ac.in slash scholarship slash करके एक window है इसको आपने open करना है और यहां से आप apply कर सकते हैं 11 September 2020 से apply करने की date start है और 15 October 2020 तक जो है last date है apply करने की इसके बीच में और इन dates को आप जो apply कर सकते हैं अब आपको चाहिए क्या documents यह भी आपको में बता देता हूं कि applicant जो भी apply करना चाहते हैं उनको क्या-क्या चाहिए उस MHRD के साकसत portal में क्या-क्या upload करना है एक तो आपको scanned copy आप भरनी पड़ेगी अपलोड करनी पड़ेगी जो भी क्लैब ओन graduate इंसिट्यूट प्रोस्ट graduate scholarship प्रोग्राम की application form है application form इसमें इस notification में लगा हुआ है आप यहां से download करके print कर सकते हैं उसको पूरी तरह से अच्छी तरह से भरना है उसको scan करके आपने upload करना है दूसरा आ आपकी academy marksit जैसे marksit plus 2 की, matric की और graduation की आपकी marksit उसमें लगेगी इसके लाबा highlight की जो आपने किया है उसका certificate लगेगा और इसके लाबा आपका scientific laboratory research experience है उसका certificate लगेगा और self-attested statement चाहिए purpose explaining their study कि क्यूं आप study करना चाहते हैं और इसके लाबा अगर आपकी percentage system है आपकी university का grade CG system है तो उसकी scan copy लगेगी transcript की कि किस तरह से क्या conversion रहेगा formulas कौन कौन से होंगे अब इस सारे document आपका individual document जो है वो एक MB से जादा का नहीं होना चाहिए इसके अलाबा जो है क्या बात कही गई है इसमें five application will be nominated by the external scholarship division ministry of education की ministry of education का जो external scholarship division है वो पाँच application जो है select करेगा और उनको जो है nominate करेगा इस scholarship के लिए और उसमें जो है जो भी रहेगा criteria सबसे पहले preference जो मिलेगी वो मिलेगी उन institution के students को जो institution of institute of national importance से बिलॉंग करते हैं जैसे IIT हैं IIM है IIS है बेंगलूरू का और इसके अलाबा Central Universities फिर बात आती है Technical Institutes की जो centrally funded है और S Institute जो NAC के द्वारा credit है फ पहले preference मिलेगी जो national importance फिर उसके बास Central Universities फिर Central इंफंडिट टेक्निकल इंसिटूट और फिर बात आती है NAC accredited institutions की करना क्या है आपको आपको अपलोड करने है पहले तो डॉक्मेंट उस पोर्टल पे जो मैंने उपर दिया description में इसका लिंक दे दूँगा इसके अलाबा आ वान सेकिंड फ्लोर बींग सिक्स आरके पूरं न्यू डैली डबल वन डबल जीरो डबल सिक्स पे आपको जो है वो आपको पोस्ट भेजने हैं क्या क्या उसमें भेजना है completely filled application form, full academic transcripts, three recommendation letters, statement of purpose explaining interest of study, medical history report और other sporting document to facilitate application screening यह आपको जो है hard copy में भी send करने हैं अगर आपकी कोई query होती है तो आपको क्या करना है आपको इस mail पे mail drop करना है es3.edu at the rate nic.in और call कर सकते हैं 01126172492 पे और जो भी आपको document भेजने हैं वो आपके 17 October 2020 से पहले पहले पहुंचने चाहिए अब इसमें application form कैसा है यह भी मैं आपको बता दिता हूं यह application form का copy यहां पे enclose किया हुआ है आप इसको देख सकते हैं डाउनलोड कर सकते हैं और इसको भरके आपने अच्छे से भरना है और भरने के बाद जो है आपको यह upload करना है site पे जो site मैंने उपर आपको बताई इसके अलाबा आपको मैं यह site का link जो है वो description में भी डाल दूँगा आप वहां से भी इसको link को operate कर सकते हैं यह पूरा complete form आपको भरना है scan करना है इसके अलाबा जो documents उपर बताए वह आपको भरके नहीं माफ की जीगा scan करके जो है upload करने है और इसकी hard copy जो है forum की और उन documents की आपको MHRD के जिये गए address पे भेजनी है तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा thanks for listening thanks for watching like करें वीडियो को comment करें अगर आपकी को query होती है तो share करें अपने दोस्तों के साथ ताकि बाकी लोग भी इसका benefit उठा सके और subscribe कर ले मेरे चैनल को अगर आप नए है मेरे चैनल पे ताकि education sector selected हर लेटेस्ट अपडेट आप तक जल्दी से जल्दी और सबसे पहले मेरे चैनल के अदिम से पहुंचे थैंक यू थैंक्यू थैंक्स अलॉट